जय हिंद ये वीडियो मेरे गाउं गोदरास तैसे लीडवाना से जुन जुनों की यात्रा का है सामने जो लाइट दिख रही है वे हमारे गाउं के वीर सहीद सिपाई बहुरलाल सिगनल एलिजिमेंट की सहाधत पर उसकी याद में बनायावा सहीद इस्तल है काफी अंधेरा भी और देरी की वज़े से हम यह रुक नहीं पाए इसके लिए वीर सहीद से माफिस आएंगे मेरे 4 सीनियर कोल्या में मेरा इंचार कर रहे थे फिर हम पहुंच गए कोल्या में वीर सहीद शिपाई सुष जयुलिया किरती चकर 16 जाट रेजिमेंट के सहीद इ सेनियर्स हम सभी लोग यहां एककत्रित होके फिर यहां से जुन-जुनों की यात्रा पर आरम की थी कोलिया गाओं में सहीद सिफाही सुरेश जेवलिया के अलावा तीन और वीर हैं जो सहीद हुए हैं और उनकी याद में बनायावा सहीद इस इस्तल से 300 मिटर आगें करंट वाला जी मंदिर के ठीक फास में बने हुए हैं मैं और पिदाजी यहां पहुँच गये और यहां पर इन तीन वीर सहीदों के इसमारक पर उस अरपित कर इने सरदान चली दी यह पहली परतिमा है वीर सहीद नायक नरंदर सिंग सांकला जो 27 दिसंबर 2020 को वीर गति को प्राप्थ हो गए थे नायक नरंदर सिंग सांकला यह दूसरी प्रतिमा है पीर सहीद शिपाई दिनेश सहनी जो 16 जून 2020 को वीर गति को पराप्थ हो गए थे उनकी प्रतिमा है 27 दूसरी प्रतिमा है यहां पर एक ही परीशर में इन तीन वीर सहीदों की याद में सहीद इसमारक मना हुए है यह तीसरी मूर्ति है भारत तिबबत सिमा पुलिस के वीर सहीद कांस्टेबल रविंदर रेनिवाल की जो 21 अपरेल 2020 को वीर गति को पराप्थ हो गए थे मेरे पिताजी भी इन वीर सहीदों के चड़नों में पुस्प अर्पित कर रहे हैं इसके बाद हम यहां से अपने मेरे सीनियर्स के साथ मिलकर हम गिंजुनों के लिए रवन हो गए रास्ते की रिकोर्डिंग इसमें नहीं है आते समय की रिकोर्डिंग है जो आगे दिखाई हुई है पूरे दिन का रेजिंग डेगा प्रोग्राम एंजोई करने के बाद फिर हम निकले जुन जुनों से निकलते ही फाटक बंद मिला हमको पुलिस लाइन से निकलते ही यह जुन जुनों के पुलिस लाइन के सामने का रेलो फाटक है और फाटक खुलने के बाद का वीडियो आप देखिए कंटिन्यूँ कैसा लगा यह कोमेंट और लाइक करके जुरूर बताएं अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करें मेरे चैनल को भी तक सबिस्क्रा सब्सक्राइब निके तो घर प्याद जरूर करें मतों धन्यवाद जय हिंद्ध हुआ है झाल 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 झाल